Buy sell signal software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम चेक करेंगे हमारा software किस तरह से काम करते हैं और चेक करेंगे आज का इंट्राडे परफॉर्मेंस के उसने कैसा परफॉर्मेंस दिया है। reliance का चार्ट है, अगर आपने आप लॉस से परेशान है तो पाँच मिनट का टाइम निकाल कर ये वीडियो ज़रूर देखें, आपको प्रॉफिटेबल हो सकता है। क्योंकि हमारे software के अंदर सही ट्रेड मिलता है उसमें ही हम ट्रेड करते हैं। गलत सिग्नल को software इग्नोर करता है, जो साइडवे मार्केट है उनसे प्रोटेक्शन मिलता है। reliance का चार्ट है, बाई सिग्नल हमें मिलता है यहाँ पर, तो ये बाई सिग्नल आने से हम डायरेक्टली बाई नहीं करेंगे, उसका वेरिफिकेशन हम लेंगे कि ये ट्रेड सही है या फिर गलत है। तो software ने बताया था कि ये बाई सिग्नल सही है। क्यों सही है? क्योंकि बाई के पहले देखिए एक ऊपर की साइड का एरो लगाया था, इसलिए ये बाई सिग्नल कंफर्म था। अब software ने आगे जाकर थोड़ा आगे गया तो software को लगा कि इसमें होल्ड करना चाहिए, कंटिन्यू रखना चाहिए, तो आपको यहाँ पर बोला गया कि और ऊपर जाएगा, आप कंटिन्यू रखिए। वैसे ही तरह सेल में भी अगर सेल सिग्नल जनरेट होने पर हम डायरेक्टली सेल नहीं करेंगे। सेल एक कंफर्म ट्रेड है, उसका रीज़न मैं आपको बता देता हूँ कि सेल के पहले एक डाउन साइड एरो लगा था, इसलिए हमने ये सेल कंफर्म था और उसको लगा कि यहाँ से आपको एग्जिट हो जाना चाहिए, तो अपोसाइट एरो आता है, हम तुरंत एग्जिट कर लेंगे। बायोकॉन के अंदर भी देख लेते हैं, तो बायोकॉन के अंदर भी यहाँ बाई सिग्नल था, कंफर्म था। उसका रीज़न आपको बता देता हूँ कि ऊपर की साइड का एरो है, इसलिए बाई सिग्नल कंफर्म है। और सेल भी कंफर्म था क्योंकि सेल के पहले एक डाउन साइड एरो दिया था और आपको यहाँ से अपोजिट एरो आया, मतलब कि मैक्सिमम प्रॉफिट दिलवाकर आपको एग्जिट करवा दिया। यहाँ पर भी देखिए बाय देने के बाद आपको एक बार दो बार बोला गया होल्ड रखिए मार्केट ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए मार्केट ऊपर जाएगा, और उसको लगा कि अब एग्जिट होना चाहिए तो आपको बोल दिया कि एग्जिट हो जाएगी, तो यहाँ पर हम एग्जिट कर लेंगे। दूसरा कोई चेक कर लेते हैं, जैसे कि हिंद पेट्रो, तो यहाँ पर देखिए बाई सिग्नल था, बाई के पहले ऊपर की साइड का एरो था, मतलब कि यह कंफर्म ट्रेड था। अब देखिए ये मार्केट एंडिंग का ट्रेड है तो हम इसमें ट्रेड नहीं करेंगे। आगे जाकर आपको यहाँ पर बोला गया कि आप अगले दिन आपको यहाँ पर एंट्री लिवाई और आज उसने बोल दिया एग्जिट कर ले कर लीजिए। उसके पहले का सिग्नल था, बहुत जबरदस्त तरीके से आपको रिटर्न दिया। यहाँ से कंटिन्यू बोल रहा था और नीचे गिरेगा, होल्ड रखिए, और ये यहाँ पर एक बार एग्जिट होने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू बोलता रहा है, होल्ड रखिए नीचे गिरेगा, होल्ड रखिए और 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 नीचे गिरेगा, और करीबन यहाँ से आपको बोल दिया कि भाई आपको एग्जिट कर लेना चाहिए, तो मतलब कि यहाँ से आपको एग्जिट कर लेना है। अगर फिर भी software के बारे में सेकंड सीट का वेरिफिकेशन आपको समझ में नहीं आता है तो वो मैं आपको लाइव डेमो में के अंदर आपको दिखा दूंगा। तब तक बने रहे हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।